दोस्तो चाहें बड़े बुजूर्ग हो या डॉक्टर हो हर आदमी सलाह देता है कि हमें भोजन करने के बाद किसी न किसी एक फल का जरूर सेवन करना चाहिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कीवी फल के बारे में जो कीवी फल होता है वो हमारी सरीर के लिए बहुत ज्यादा लभदायक होता है इसमें बहुत सारे औसधिये गुण पाए जाते हैं इसमें एंटी ओक्सिडन्ट, एंटी इंफलामेटरी, एंटी हाइपरसेंटिव ऐसे ऐसे और भी बहुत सारे इसमें और सधीय गुण पाए जाते हैं जैसे एंटी थ्रोंबोटिक एंटी थ्रोंबोटिक जो होता है वो खून को ठकका नहीं बनने देता है साथी साथ इसमें विटामिन चलिए वीडियो में बढ़ते हैं और जनकारी को जानेंगे विश्तार से और साथ ही जानेंगे कि हम कौन से बीमारी में किस परकार से इसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों जो लोग अपने हिर्दय से संबंधित किसी भी बीमारी से परेशान है तो उनके लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मंद होता है इसका आपको लगातार सेवन करना है यह प्लेटलेट हाइपर एक्टिवीटी प्लाजमा लीपीड वह हमारे ब्लेड प्रेसर को कंट्रोल करने का काम करता है यानि कि अगर हम आसान भासा में बात करें तो कीवी में कार्डियो पाचन सम्मंधित समस्याओं के लिए अगर आपके पेट में गैस कब जाया आपका भोजन पचता नहीं है तो उसके लिए यह बहुत ही अच्छा काम करता है इसमें लेक्सेटिव गुण पाये जाता है जो की पेट साफ करने में मदद परता है साथी साथ इसमें फाइवर् पर दने होगा आपका सौच विशुव सही धंग से हो जाएगा इसके साथ है आप डाइविटीज के लिए कीवी में गलाइसेमिक इंडेक्स की सूची में रखा गया है यानि कि इसे इंडेक्स खाने वाले पदार्थ ब्लड सूगर में इंसुलीन की मात्रा को संतुलित करक इसे रखा गया है यह कीवी बिटामिन सी का भी अच्छा स्वरोत है वहीं बिटामिन सी का जो भी रिलेशन है वह इंसुलीन प्रतिरोधी में कमी और ब्लड गुलुकोज को कंट्रोल करने में सहायक पाये जाता है इसलिए जो भी टाइप टू के डाइबिटीज है उन्हें यह बहुत ही असानी से कंट्रोल करने का काम करता है इसके साथ है इम्यूनिटी अगर आपकी इम्यूनिटी पावर बिल्कुल कम जोर हो चुके है तो उन्हें यह बहुत ही असानी से बेहतर करने का काम करता है दोस्तों इसमें विटामिन सी केरोटिनाइड फॉलिफेनोल औ की वी में बायो एक्टिव पदार्त होते हैं जोकि है जोकि रख चाप यानि के ब्लड प्रेसर को कम करने का काम करता है शाहते हैं आपको जनकारी कैसी लगे नीचों को प्ताइगा अगर आपको जनकारी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक किजी साथ चैनल को जरूर कीजेगा तो काईज हम आपसे मिलेंगे ऐसा ही नहीं और इंट्रेस्टेड जानकरी के साथ तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद